Aisa kya hua ki Pakistan ke Pradhan Mantri Imran Khan ko apna PM ka pad chodne par majboor hona pada? Aisa kya hua ki Pakistan ke Pradhan Mantri Imran Khan ke dost, <laughs> wo dost nahin, unke doston ko Pakistan chod ke bhagna pad raha hai, aisa kyun? Imran Khan ke saath jo hua uske peeche ki conspiracy kya hai? India ka link is sab cheezon ke saath kya hai? In this video main ye sab kuch decode karne wala hoon. Let's go. Imran Khan ek cricketer rahe hain, एक मॉडल या कहीं प्ले बॉय रहे हैं, एक ह्यूमैनिटेरियन भी रहे हैं और साथ साथ Pakistan के हमारे पड़ोसी देश के 22वें प्रधानमंत्री भी रहे हैं। इनफैक्ट उनके बारे में एक बहुत बात फेमस है, वो हमेशा दो चीजें एक साथ करने की कोशिश करते हैं, जैसे day and night training, bowling के साथ बैटिंग और साथ साथ यूएस के साथ दोस्ती के चलते चलते रशिया के साथ दोस्ती करना। पर इस बार ये टू टाइमिंग करना Imran Khan को बहुत भारी पड़ गया, ये आप इस वीडियो में समझेंगे आगे। तो हुआ यह कि 9 अप्रैल को नो कॉन्फिडेंस मोशन के चलते Pakistan के प्रधानमंत्री Imran Khan को अपना पद छोड़ना पड़ा। और जहां एक टाइम पे यह कहा जा रहा था 2018 में कि Imran Khan शायद इकलौते ऐसे प्रधानमंत्री होंगे जो अपना पूरा कार्यकाल 5 साल का पूरा करेंगे, Pakistan में ऐसा पहली बार होगा। पर ऐसा तो नहीं हुआ, ये रिकॉर्ड तो नहीं बना। उन्होंने रिकॉर्ड ये बनाया, पहली बार हिस्ट्री में Pakistan की पहला एक ऐसा प्रधानमंत्री हुआ जो नो कॉन्फिडेंस मोशन से बाहर हो गया। अब बात इस पे करें कि Imran Khan को इस पद से हटाया क्यों गया, उसके पीछे की conspiracy क्या है, एक्चुअल रीजन क्या है। उससे पहले हमें यह समझना चाहिए कि नो कॉन्फिडेंस मोशन क्या होता है, उसकी हिस्ट्री क्या है। Imran Khan अकेले नहीं है, इससे पहले बेनजीर भुट्टो और शौकत अजीज पे भी ये यूज हुआ, पर वो सर्वाइव कर गए। In fact no confidence motion का सिंपली मतलब ये है कि अगर कोई एक सुप्रीम पावर, एक सुप्रीम पोजीशन को होल्ड करता है गवर्नमेंट में और उसको अब हम इनकेपेबल मान रहे हैं, मतलब वो जो इंपॉर्टेंट पॉलिसीज हैं, डिसीजन मेकिंग है, इकोनॉमिक मैनेजमेंट, अब उसके लायक नहीं रह गया, जिससे देश को बहुत नुकसान हो रहा हो, तो आप ये नो कॉन्फिडेंस मोशन का प्रस्ताव रख सकते हैं। और यही यूज करके Imran Khan को बाहर का रास्ता दिखाया गया। और इसकी हिस्ट्री देखें तो 1782 में पहली बार इसका यूज हुआ ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर लॉर्ड नॉर्थ के अगेंस्ट। उसके बाद 11 बार ब्रिटिश के पीएम्स को हटाया गया इसके आधार पर। यही नहीं, India में तो भारत में 15 बार इंदिरा गांधी ने ये फेस किया, हर बार सर्वाइव करा उन्होंने, पर 3 बार ऐसा भी हुआ जब मिनिस्टर सर्वाइव नहीं कर पाए। ऐसे ही कुछ कनाडा, स्वीडन, स्पेन में भी देखा गया है। पर जैसे मैंने बोला कि Pakistan में यह पहली बार हुआ कि नो कॉन्फिडेंस वोट की वजह से एक पीएम को अपना पद छोड़ना पड़ा। पर यह कैसे हुआ, कौन है इसके पीछे, क्या conspiracy, अब आगे इस बारे में चर्चा करते हैं। देखिए, नॉर्मली ज्यादातर ये ऐसी गवर्नमेंट्स के साथ होता है, ऐसी गवर्नमेंट्स के प्राइम मिनिस्टर्स के साथ होता है जहां माइनॉरिटी गवर्नमेंट एक कोलिशन गवर्नमेंट की वजह से पावर में आई हो, मतलब उनके पास मेजोरिटी नहीं थी और उनको सहारा लेना पड़ा कुछ छोटी पार्टी उसका। और यहां भी आप कुछ ऐसा ही देखेंगे जहां Imran Khan की PTI, it was not the only government in the coalition, there were other parties also, जिसका बखूबी यूज करा गया इस सारे मामले में। पर Imran Khan के केस में कुछ और भी चीजें, तीन मुख्य कारण हैं, मैं आपको एक एक करके बताता हूं। पहला, इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट। तो imran khan जहां ये नारे के बाद आए थे कि हम करप्शन फ्री कर देंगे pakistan को, एक नया pakistan बनाएंगे, पर imran khan की खुद की रेन में pakistan ने बहुत भारी इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट देखा। इन्फ्लेशन बढ़ा, फूड प्राइसेस बढ़े, यहां तक कि रूपी में एक बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट अराउंड 30.5% का डाउनफॉल दिखा। करंट अकाउंट डेफिसिट 20 बिलियन को पार कर गया। और यही नहीं, एक तरफ pakistan में imran khan सब्सिडीज देते रहे अपने लोगों को, वहीं बाहर लोन मांगते रहे। In fact at this point of time it is believed that जो pakistan की टोटल लाइबिलिटीज हैं वो 50 पीकेआर ट्रिलियन डॉलर्स हैं। इमेजिन, और उसमें से 20 पीकेआर ट्रिलियन डॉलर्स बस imran khan के रूल के अंदर ही बढ़ गया। So obviously one of the core reasons जिसको इस conspiracy में भरपूर यूज किया गया वो था economic mismanagement in imran Khan rule. पर दूसरा मुख्य कारण है वो है उनका इनएक्सपीरियंस, वो है उनकी तरफ से लूज स्टेटमेंट्स दे देना। अब एक प्राइम मिनिस्टर से बहुत उम्मीद होती है लोगों को, पर जब ऐसी स्टेटमेंट्स एक प्राइम मिनिस्टर देता है,
मैं 25 साल पहले जब सियासत शुरू की थी तो मैं इसलिए नहीं आया था कि टमाटर की क्या कीमत है और आलू की क्या कीमत है।
यहां उन्होंने ऐसी कुछ बातें करी, रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स दी, वहीं खुलेआम उन्होंने ऑपोजिशन की पार्टीज के मुख्य लोगों की बात करी, कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स भी दिए कि वो कपड़े क्या पहनते,
ये मुझे बताएं वो कौन है जो सूट पहन के, टाई लगा के, वो बड़ी बड़ी टोपी पहन के फिरता है pakistan में? वो कौन है? जरा shahbaz sharif और आपके बेटे और वो जो उधर बैठा हुआ है डरपोक झूठा और अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में बाहर बैठा हुआ है, जरा सुन लो मेरी बात।
यहां तक कि वो अपनी मिलिट्री को भी इनडायरेक्टली टॉन्ट करने से नहीं चूके।
अल्लाह ने हमें इजाजत ही नहीं दी कि हम न्यूट्रल हो जाएं। जानवर न्यूट्रल होता है, जानवर में अच्छे बुरे की तमीज नहीं होती। इंसान, इंसान अच्छाई के साथ खड़ा होता है।
और वो मिलिट्री जो pakistan को चलाती है, जिन्होंने pakistan में imran khan को भी बनाया था, imran khan उनसे भी पंगा लेने से नहीं चूके। और ये क्यों हो रहा था? Because somewhere imran khan wanted to replicate mister Modi. और ये बात उन्होंने कई बार अपनी स्पीचेस में बताई, अनकॉन्शियसली सबकॉन्शियसली उनके मुंह पे मिस्टर मोदी का नाम आ ही जाता था।
मैंने उसको कॉल भी की, नरेंद्र मोदी को, पूरी कोशिश की कि हिंदुस्तान से हम बातचीत करें। मुझे आहिस्ता आहिस्ता ये एहसास हुआ कि उसको कमजोरी समझ रहा था।
But obviously when you glorify Indian PM in Pakistan,
इनकी जान जाती है हिंदुस्तान को कहते हुए, और हम, हम कोई इनके गुलाम हैं कि हमें कहें जनाब आप उनके खिलाफ स्टेटमेंट दें।
तो दिस वाज वेरी इजी कि जो पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट है pakistan की वो इस चीज का यूज करती, और उन्होंने किया। अ-, अब सच कड़वा होता है, अ, उनकी गलती नहीं है।
कि जी हम हिंदुस्तान को नहीं कह सकते उनकी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है, इट्स एन इंडिपेंडेंट कंट्री, तो हम क्या हैं?
ना तीसरा मुख्य कारण जो कि पॉलिटिक्स एंड द conspiracy, वो conspiracy क्या है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। देखिए यहां एक बात बोलनी बड़ी जरूरी है, कई लोग पब्लिक में बहुत प्यार करते हैं उनको because he has been a corrupt free guy, और उन्होंने करप्शन के अगेंस्ट बहुत ज्यादा बात करी,
जरा shahbaz sharif और आपके बेटे और वो जो उधर बैठा हुआ है डरपोक और अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में बाहर बैठा हुआ है, जरा सुन लो मेरी बात।
और इसी के चलते उन्होंने shahbaz sharif जो अगले प्रधानमंत्री बनने वाले हैं उनको उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग के केस में एक साल पहले अरेस्ट करवा दिया, जो केस अभी तक चल रहा है।
जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण रीजन बना जो कि Imran Khan को ये पद छोड़ना पड़ा। मैं आता हूं उस पर, क्योंकि जहां घर के अंदर एक पावर ऑपोजिशन और दूसरी power military, now they were against Imran Khan, वहीं अब तीसरी पावर ने जन्म ले लिया जो Imran Khan के अगेंस्ट हो गई। वो कैसे हुई? बिकॉज Imran Khan बनना चाहते थे मोदी, वो India की फॉरेन पॉलिसी की बड़ी तारीफ करते थे,
मैं आपको आज, अ, मुझे अफसोस और तकलीफ भी होती है कहते हुए, हमारे साथ ही हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था, लेकिन मैं आपको ये कह दूं कि वो एक बड़े खुददार, अ, कौम है। कभी किसी की जुर्रत नहीं है कि वहां इस तरह की बात करें। अब देख रहे हैं वो रूसियों से, हालांकि सारी सैंक्शंस लगी हुई हैं, वो कह रहे हैं जी हम तेल इंपोर्ट करते हैं, हमारे लोगों की बेहतरी है। तो Imran Khan का भी यही प्रॉब्लम है।
पर उनको यह समझ नहीं आया कि India has led that foundation over the years. पिछले आठ साल इस नई गवर्नमेंट ने भी अपने फॉरेन रिलेशंस में बहुत काम किया, और Pakistan अगर ये बिना किए अगर रशिया चला जाता, वो भी एक सेंसिटिव टाइम पे, तो ये बहुत भारी ब्लंडर हुआ Imran Khan से, और वहीं यूएस से पंगा ले लिया Imran Khan ने। और ये तीसरी पावर यूएस से, मेरा डिकोड ये कहता है कि conspiracy is this कि यूएस ने जब देखा Imran Khan वहां चले गए रशिया के साथ, तो उन्होंने देखा कि हमारा जियोपॉलिटिकल डोमिनेशन खतरे में है, और वहीं उन्होंने नाता किया, कोलैबोरेशन किया ऑपोजिशन के साथ। That is what my decode is, that is a conspiracy कि जो Imran Khan के जाने की वजह है वो बस इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट नहीं है, वो है conspiracy which is a geopolitical conspiracy which is led by US.
मैंने अमेरिका को बार-बार कहा, अमन में हम आपके साथ हैं, जंग में आपके साथ नहीं है।
और ये बात अगर आप सारी सीक्वेंसेस देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, कुछ बयान आप देखेंगे shahbaz sharif के तो आप समझ जाएंगे,
अमेरिका के साथ चौहत्तर साल में कई मरतबा उतार आया, कभी तजनी अपना डिक्लाइन आया हमारे ताल्लुकात में, उसके कई वजूहात मैं नहीं जा रहा, लेकिन ये कहने की क्या ज़रूरत थी कि एब्सोल्युटली नॉट।
Imran Khan के कुछ बयान देखें तो आप समझ जाएंगे कि Imran Khan जहां डायरेक्शन नहीं लेना चाहते थे यूएस की, वहीं Shehbaz didn't have any problem in being the Ghulam of US.
इन्होंने प्रोटोकॉल के खिलाफ बात की तो shahbaz sharif और इसका बेटा कहता, दरगई कहता कि Imran Khan ने बड़ी गलत काम किया कि उसने गोरों के सामने ये बात कह दी। नौजवानों, Pakistan ने अमेरिका की जंग में शिरकत की, अस्सी हजार हमारे लोगों की जानें गई, सौ अरब डॉलर से ज्यादा मुल्क को नुकसान हुआ। तो मैं छोटे मियां शहबाज आपसे मैं सवाल पूछता हूं कि क्या मिला उससे हमें? ना मैं कभी किसी के सामने झुका हूं, ना अपनी कौम को किसी के सामने झुकने दूंगा।
तो जो आप देख रहे हैं अब जो गवर्नमेंट आएगी, और आज I am sure Shehbaz प्रधानमंत्री बन चुके होंगे इस वक्त जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, तो वो ऑन द फेस तो प्रधानमंत्री होंगे, पर पीछे से जो गवर्नमेंट होगी वो यूएस की होगी, और इसका इंपैक्ट India पे क्या होता है उस पर आते हैं। shahbaz sharif, जिन्होंने पहले भी ऐसा बोला है कि India और Pakistan को काम करना चाहिए जैसे यूएस और नॉर्थ कोरिया ने करा अपने रिलेशंस पे, तो वो ऐसी चीजें बोलते हैं। उनके जो बड़े भाई नवाज शरीफ है जो तीन बार प्रधानमंत्री बन चुके हैं, in fact shahbaz sharif is a veteran politician, तो वो जरूर दो चीजें करेंगे। एक, वो इंडो पाक रिलेशंस के नाम पे यूएस को बैटिंग करने देंगे, वो इनिशिएट करेंगे डायलॉग्स पीस टॉक्स के नाम पे, और इन पीस टॉक्स के थ्रू यूएस India पे प्रेशर बनाना चाहेगा जिससे India को वापस पुल करे, India रशिया और चाइना के साथ ना मिले, बिकॉज जो कोल्ड वॉर है, जो जियोपॉलिटिकल वॉर है, उसमें US wants to keep its domination. ये मेरा डिकोड कहता है while Imran Khan became the scapegoat in this entire geopolitical space. मुझे लगता है इस चीज का ख्याल India को करना चाहिए। तो मेरा कंक्लूजन साफ है गाइस, तो जहां यूएस के सैंक्शंस के बाद भी, प्रेशर बनाने के बाद भी India ने उनकी बात नहीं मानी, India वो कर रहा है जो उसके लिए ठीक है, जो हमारी कंट्री के लिए ठीक है। तो जहां आप सीधी उंगली से घी नहीं निकल रहा था, वहां Pakistan में अपनी गवर्नमेंट बना के उन्होंने उंगली टेढ़ी करके ये सोचा है कि वो India से अपनी बातें मनवा लेंगे। No, India will not be ruled. हम लोग लॉजिकली सोच के, एनालाइज करके सिचुएशन को अपने डिसीजन ले सकते हैं जो हमारी कंट्री के हित में है। और वही मैं आपसे चाहता हूं, और वही रीजन है कि ये वीडियो और ये पूरा एनालिसिस मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया आज। बिकॉज अगर हमें पता होगा, हम लर्नेड होंगे, तो हम सही चीजों को सपोर्ट कर सकते हैं और रॉन्ग चीजों को क्रिटिसाइज कर सकते हैं। गाइस, मैं ऐसे डिकोड में फिर से मिलूंगा। ये वीडियो शेयर जरूर करें, बिकॉज ये वीडियो शेयर करेंगे तो और लोगों को अवेयरनेस मिलेगी, और जितने भी पाकिस्तानी मेरे दोस्त हैं वो भी इस वीडियो को शेयर करें, बिकॉज आप लोगों को भी जानने की बड़ी ज़रूरत है कि imran khan ke saath kya hua और ये जो जियोपॉलिटिकल स्पेस है ये कितनी गंदी है। जिसका भी जो भी मुद्दा है, जिसका जो भी इंटेंशन है, वो जो भी है, बट मैं चाहता हूँ पीस टॉक्स में एक चीज़ तो हो जाए, जो आर्ट है उसमें रुकावट ना आए। Exchange of art between the two countries should not be a problem. यहाँ सोनू निगम है तो वहाँ राहत है, यहाँ श्रेया है तो वहाँ आबिदा है। मुझे लगता है art exchange should continue because art doesn't have any boundaries. What do you think? Guys, एक पोल दी हुई है मैंने, उसका लिंक है वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वो पोल जरूर अटेंड करें और बताएं आपकी राय क्या, और कमेंट्स में बताइए कि इस पूरे वीडियो में आपको क्या बात समझ में आई, आपका क्या परसेप्शन था, क्या वो परसेप्शन चेंज हुआ। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और तब कहीं और जाना। गाइस, मैं ऐसी डिकोड में, ऐसी वीडियोस में मिलता रहूंगा। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye, अब कुछ नहीं छुपेगा। शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम, चीयर्स एंड गुड बाय।
किया था कि अल्लाह तेरे सिवा कोई खुदा के सामने कोई खुदा नहीं है, किसी के सामने नहीं झुकूंगा। इसका यह मतलब नहीं कि हम किसी से जंग लड़ रहे हैं, हम एक आजाद मुल्क चाहते हैं। मेरे मुल्क की फॉरेन पॉलिसी मेरे लोगों की बेहतरी में हो। साथ वाला हमारा मुल्क है हिंदुस्तान। मैं आज हिंदुस्तान को दाद देता हूं, इन्होंने हमेशा आजाद फॉरेन पॉलिसी रखी।